उसोत गोर्खा समुदाय का बेड़ता का कहानी हरू बिश्चो भरी प्रशिद्ध छन। तर कदिपए गोर्खा सैनिक ले देखाये का अदम में साहास को कथा मानिसरु को मनमा यसरी छापिये को छा की उनेई साहासी गोर्खा सैनिक का लड़ाय का किस्सा कहानी ले आज अपन श्रत्रुहरू गोर्खा सैनिक सित सामना नभै दिये हुंतियो भन्ने सोस्त छन। आजा हामी यस्ते एक बीर कोर्खा योध्धा को बारेमा बतावना कई रहे का छूं। चसलाइ जिविते होदा भारत सरकार ले मरनो परांत परम बीर चक्र ले सम्मानित करे को ठ्यू। हामी कुरागरी रहे का छूं। भारती सेना को गोर्खा राइफल्स को आठों बटालियन का मेजर धन्सिंग थापा को बारेमा। धन्सिंग थापा को जन्म चार जुन 1928 मा शिमला को सुरम्बे मा एक गोर्खा परिवार मा भय को ठ्यू। बाल्ले काल देखिने थापा सेना मा भर्ती हुना चाहन थे। छुलो खुदै गायबचे 28 अगस्त 1990 मा उनले आफनो इच्छा पुरा गरे। थापा आठों गोर्खा राइफल्स को पहलो बटालियन मा शामिल भय। भर्ना भय देखिने थापाली सबैलाई प्रभावित पारेका थी। उनका बहादुरी का किस्सा हरू उनका सहकर्मी हरू माझा निकई चर्ची थी। उनले सीनियर अधिकारी हरूले दियेका हरेक जिम्मेवारी रामरो संग निर्वाहा करी रहेका थी। तेशाई बेला हिमालाई छेत्रको विवादित शिमा माँ चीनिया स्टेना को घुस पैट बड़े। न भारतीय स्टेनालाई रोक्न भन्ये पछे थापा यो अभियान को हिस्सा बने। उन्नाईसे बैशक्ठी माँ फोर्वाड नीत्य अंतर्गत विवादित शित्रहरू माँ भारतीय स्टेनाले कयों ससाना पुस्टहरू तयार पारे कुधियो। भारत को योग कदम पछी चीनिया स्टेनाले आक्रमड नगरने अपेक्ष्या गर्ये कुधियो। तरह चीन को दिमागमा और कई कुडा चली रहे कुथियो। चीनिया स्टेनाले भोगो लीक वस्ताको फाइदा उठाओ देई युद्धा शुरू गर्यो। जुन इत्यासको पानामा कालो अक्षेर माले खेको छा। जस युद्धामा धन्सिंग ठापा आठों गोर्खा राइफल्सको पहलो बटालियनका उमेरले लख्खा जवान 27 जना स्टेनिक सहित लद्धाको पैंगों तालको उत्तरी किनारमा रहेको शिर्जब पोस्टमा तैना थी। उनली आफनो बरपरको 48 बर्ग किलोमेटर छित्रलै चीनिया स्टेनिक बाटल सुरक्षित राखनो पने थिय। उनली आफनो पोस्टमा तैनार थी। 22 अक्टूबर 20 1962 मा चीनिया स्टेना का करिब 600 स्टेनिक ले तोप्र मोटार को सहित आले थापाको पोस्टमा आक्रमड गरे। गोर्खा हरुले पुना स्ट्ति का साथ सत्रु संग लडे। रठुलू संख्यामा चीनिया स्टेनिक लाई मारे। तीथी बेलास चीनिया स्टेना को पईलू प्रयास असफल भायो। गोर्खा को लडाई देखेरा शत्रु सैनिक छक्क परे। की करने उसले बुझेना तेस्वची आक्रोसी चीनिया टुकडी ती ब्रताका साथ थापा को पोस्ट नजिक पुगेरा आगो लगाई दिये। इन कमान सुभिदार मीन बहादुर कुरूं को साहास अटल थिय। दुबई एक पोस्ट बाट और कू पोस्ट मा दौडेर मेशिन गनली फाइरिंग करी रहे। चीनिया सेना पोस्ट को देरे नजिक पुगे पछे बम प्रहार करन थाले। गोर्खा रेजमेंटर चीनिया सेनिकरू बीच भीशन युद्ध चली रहे कुथि। दुबई तर्फबाट गोली हाना हान भैड रहे कुथि। यस पोस्ट मा धन्सिंग ठापा 27 जबान सेथ जबाब दीर है का थी। तर अबोनी संग साथ सेनिक मात्र बागी थी। तिसरी समय मा चीनिया सेनिकरू ले फेरी एक पटक भारी मेशिन गंडर रोकेट लॉंचर ले आक्रमण गरे। यस पटक चीनिया सेनिकरू पनी ताल को किनार बाट एमफियस डुंगा मा आयका थी। भारत का द्रियोटा स्टम बोट ले चीनिया डुंगा मा आक्रमण गरे चिन्य आक्रमण मा दुबै भारती डुंगा धोस्त भाय अब तीन जना मात्रे सैनिक का साथ मा था पाले बंकर बाट शत्रु मा थी गोलिहानी रहे का थी तेसे बेला उनको बंकर मा बंख सालियो जो बिश्पोर्ट हुनो अगी उनी बंकर बाट हाम भाले जये महाकाली आयो गोर खाली भन दै आफो संगई भाय को खुकुरी इले शत्रु हरुलाई मार न थाले तर उनले लामो समय सम्मा लड़न सके नन ड्राउनलाई बंदी मनाईयो दोर भाग्य वस भारती सेनालाई तेसको जानकारी थिये न बंदी मनाईये पछे उनले अनेक किसिम का यातना भोगनो परेको थियो तर उनी हरु इगोर खालाई जुकाउना सके नन भारती सेनाका अनुसार थापा आफना सात्य हरु सैत रणभूमी मां मार्गी का थी और को तर्फ थापा को शहीद भाय को खबर पाय पछे परिवार शोक मां डूबयो परिवार ले थापा को अंतिम संसकार गर्यो तर यती हुदा हुदे पनी मेजर थापा की पतनी लाई आशा थियो की उनका सिर्मान जीवी तै छान। ये दिपी उनले विद्वा को वस्त्र धारन गरिशकी की थीन। उनको बहादुरिलाई संबान कर दै भारस सरकार ले मरणो परांत परम्बी चक्र प्रदान करने घूशना गर्यो तर थापा को कथा यहां टुंगिये न। कई समय पछी युद्ध सक्किये पछी चीनले भारत लए युद्ध बंदीहरुको सोचि आस्तांत्रन गरे को थीू। जसलाई उसली युद्ध को समय मा बंदी बनाय को थीू। युलीष्ट मा मेजर थापा को नाम बनी थीू। जसलाई पड़ेरा पुरी देश चकीत भायों। दस मैं 1963 मां मृत्युलाई पराजित करी थापा चीन बाटा फर्किये पछी सेना मुख्याले सैत शिंगु देश लेवनको भब्बे स्वागत गरेको थियो। घरमा उनी फर्किये को मां खुशी को सिमानी थिये न। तर उनी जसलाई घर्पुगे परिवार संगई बसन कलागी उनले फेरी सिर्माती संग विवाहा करनू परेको थियो। चीन बाटा फर्किये पछी थापा धेरेई बर्ष सेना मां रहे। पछी उनी सेवा निर्वित भायरा परिवार संग लखनौ मां बसे। रा सेप्टेमबर पांच दुहाजार पांच मां उनले देत्या गरे। यदेपी उनी आजा हामी भी चैनन तर उनले गोर्खा समुदाय को पराकर्म साहस रभीरता को जुन उधारन देर विश्वलाई गय काशन। इसले गोर्खा बीर ताकवर को नाम हो भन्ने परिचिर देर गय काशन। सिक्किम नियूज मेजर धन्चिंग थाप आजस्ते संपूर्ण बीर कोर्खा सबुधरु प्रती नमन गर्दै हार्दिक स्रदान्जली अर पन गर्दशा।